नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है आपका ssc gd result 2024 को लेकर है, क्योंकि आप सभी काफ़ी समय से इंतजार कर रहे हैं इस रिजल्ट का। और ये जो रिजल्ट है जो कि आज से आपका एक महीना पहले ही आ जाना था, जैसा कि आप लोग को पता होगा, जो कि ssc gd जो पिछले बार जो एग्ज़ाम लिया था 2023 में, वो उसका जो रिजल्ट है वो दोस्तों आपका एग्ज़ाम जब ख़त्म हुआ था उस डेट से एक महीने के बाद ही आपका जो रिजल्ट है आपका जारी कर दिया था। और इस बार रिजल्ट को लेकर जो आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं, और ये समय समय पर जो इंतज़ार है आपका बढ़ता ही जा रहा है और अभी तक भी कोई अपडेट नहीं है कि आपका रिजल्ट कब आएगा। ठीक है, तो आप लोग को मालूम होना चाहिए कि जो रिजल्ट आप लोग को आने में जो देरी हो रहा है वो डिले का जो मुख्य कारण है आप सभी को पता चल गया होगा। वो मुख्य कारण है दोस्तों आपका चुनाव। ठीक है, चुनाव के कारण ही आपका जो रिजल्ट है वो आपका देरी हो रहा है। ठीक है, तो आप लोग में से बहुत सारे लोग, सो फ्रेंड्स, तब आप लोग बोलिएगा जब चुनाव है तो आर्मी का जो रिजल्ट है अभी जारी जो हुआ है कुछ दिन पहले, उसका फिजिकल का भी डेट आ गया है, तो वो दोस्तों आपका कैसे आ गया, ssc gd का क्यों नहीं आया? ठीक है, तो आपको बताऊं उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि जो भी लोग आपका ssc gd का आगे की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि अगले एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी का हो, बैंक का हो, रेलवे का हो, डिफेंस का हो या आपके स्टेट लेवल का एग्जाम क्यों ना हो, उन सभी के लिए टेक्स्ट बुक की तरफ से एक ऑफर लाया गया है JEET KA SANKALP SALE के नाम से। इस सेल के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेक्स्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो आपको मात्र दो सौ तिरसठ रुपये में ये जो कि मिलेगा। और कूपन कोड आप यूज करते हैं आप APG, तो आपको यहाँ पर 12% का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। ये जो डिस्काउंट है इस समर में बहुत बड़ा डिस्काउंट दिया गया है, साल में कभी-कभी ही आपको देखने को मिलता है। आज इसका लास्ट डेट है 28 मई से शुरू हुआ था और 31 मई तक इसका लास्ट डेट है, तो आप लोग जाकर एक बार ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको 800 प्लस एग्जामों का 80,000 प्लस मॉक टेस्ट प्लस 17,000 प्लस PYQ आपको मात्र दो सौ तिरसठ रुपये में ही देखने को मिलेगा। जैसा कि हम लोग ssc gd का बात कर रहे हैं तो ssc gd constable का मॉक टेस्ट भी यहाँ पर अपलोड किया जा चुका है, जिसमें टोटल आपका 1035 टोटल टेस्ट है, जिसमें से 3 फ्री टेस्ट है। इसके अलावा ten, thirteen most expected test, यानी कि अगर इस टेस्ट को देते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रश्न है आपको यहीं से टच होंगे। 33 PYQ है। इसी प्रकार करके करके और सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई है, तो आप लोग जाकर एक बार ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कूपन कोड APG use करना है। और आपको बता दें कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ ये रहेगा। ठीक है, याद रहे कि आपका लास्ट डेट है तो आप लोग इसको ले सकते हैं। और पूरे साल में जितने भी एग्जाम होते हैं उसका मॉक टेस्ट और PYQ आप उसको मॉक के तौर पर, PDF के तौर पर जिस प्रकार हो आप उसको एक्सेस कर पाते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दें कि आर्मी का जो सारा जो कंट्रोल होता है, ठीक है, आर्मी का जो नियंत्रण होता है, कंट्रोल होता है, कार्य होता है, कार्रवाई होता है, वो दोस्तों आपका रक्षा मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? रक्षा मंत्रालय के द्वारा, यानी कि डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा जो कि किया जाता है। ठीक है, और जो ssc gd है उसका जो पूरा जो नियंत्रण है, कार्रवाई है, वो दोस्तों आपका गृह मंत्रालय के अधीन होता है, ठीक है, गृह मंत्रालय के अधीन होता है। और आप लोग को मालूम होगा कि डिफेंस की कोई भी कार्य चुनाव में प्रभावित नहीं होता है, लेकिन गृह मंत्रालय की जो कार्रवाई है, जो आपके काम काज है, वो चुनाव के कारण प्रभावित होती ही होती है, ठीक है। तो अब आप सभी को पता है कि जो चुनाव है अगला, आज आपका इकतीस मई है, कल आपका एक जून है, तो आपका जो अंतिम चुनाव है सतवां चरण का, वो दोस्तों आपका एक जून ही है, ठीक है। तो एक जून को दोस्तों आपका जो चुनाव है वो आपका ख़त्म हो जाएगा पूरी तरह से, और आपका इसका जो रिजल्ट है, यानी कि चुनाव का जो रिजल्ट है वो दोस्तों आपको चार जून को जो कि देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चार जून को आपका इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। और बात करें ssc gd के रिजल्ट के बारे में, तो आपको बता दें कि इसका जो रिजल्ट है, ssc gd का जो रिजल्ट है वो फ्रेंड्स आपका चार जून के बाद कभी भी आपको देखने को मिल सकता है या किसी भी क्षण आपका आ सकता है, ठीक है। इतना ख्याल रखिए कि एक से चार जून के बीच आपका रिजल्ट नहीं आएगा। जब आप लोगों ने इतना इंतजार किया है और आप, आप लोग को एसएससी के द्वारा इतना इंतजार कराया गया है, तो ये चार दिन में और इंतजार आप लोग को कराया जाएगा और चार जून के बाद कभी भी आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। बात करें फिजिकल को लेकर, तो फिजिकल जो इसका है वो आपको संभवतः जो हंड्रेड परसेंट का है, तो इसका फिजिकल आपका जुलाई माह में ही कंडक्ट होगा, ठीक है। जुलाई से पहले फिजिकल आपका कंडक्ट नहीं होने वाला है, जुलाई में ही कंडक्ट हो, कंडक्ट होगा। हो सके तो अगस्त फर्स्ट वीक भी जा सकता है, लेकिन ज़्यादा चांस है कि आपका जो फिजिकल है वो आपका जुलाई में कंफर्म होगा ही होगा, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। अब आपके मन में इस बार थोड़ा सा संशय बना हुआ है कि पेपर अच्छा था, पेपर बहुत आसान था, तो नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स इंक्रीज होंगे, और जो आप विभिन्न वेबसाइट के माध्यम से जो नॉर्मलाइजेशन स्कोर देख रहे हैं कि इतने नंबर बढ़े हैं, तो वो क्या सही है या नहीं है, तो इसको लेकर आप लोग चिंतित नज़र आ रहे हैं। जैसा कि मैंने जितने भी कमेंट देखे हैं, कमेंट्स देखे हैं, उसमें से अधिकांश कमेंट इसी को लेकर है, ठीक है। और है कटअप को लेकर, कट कटअप को लेकर, तो कटअप के बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। जो आपका रियल जो कटअप आएगा वो दोस्तों आपको रिजल्ट के साथ ही देखने को मिलेगा। जब आपका रिजल्ट आएगा वहाँ पर आपको कटअप भी देखने को मिलेगा और आपका स्कोर कार्ड भी देखने को वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो पूरा का पूरा चांस है कि चार जून के बाद, चाहे हो सकता है पाँच जून हो, छः जून हो, सात जून हो या हो सके आठ जून हो, आपका रिजल्ट इसी दिन के अंदर देखने को मिलेगा। रनिंग आपका जुलाई में होगा। और जो रनिंग को लेकर जो बहुत सारे बातें चल रही थी, चीप वाला R F I D run, R F I D waste running, ठीक है, तो तो ये जो बातें हैं फ्रेंड्स वो आपका टोटली फेक है, ठीक है। R F I D based तो रनिंग होना है वो तो आपको ssc gd जो चौबीस पर नहीं होगा। हो सकता है आगे के जो एग्जाम हो उसमें दोस्तों आपको देखने को मिले, लेकिन जी डी जो चौबीस में आपको देखने को नहीं मिलेगा।
अब बात रहे कि ssc gd 2024 में टोटल 48 लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया था और जो पास होंगे फिजिकल के लिए वो मात्र मात्र 2 लाख स्टूडेंट ही पास होंगे। तो उन बाकी स्टूडेंट का क्या होगा जो फॉर्म भरे थे, एग्ज़ाम दिए थे, वे लोग तो डीमोटिवेट हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि आप लोग को डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है डीमोटिवेट होने की ज़रूरत? क्योंकि आपका जो अगला जो फॉर्म है ssc gd 2024 या कहे तो 25, ठीक है, इसके बाद जो भी आपका एग्ज़ाम होगा उसका जो फॉर्म है दोस्तों आपको बता दें कि 27 अगस्त को आना है, ठीक है। 27 अगस्त को आपका इसका फॉर्म आना है और 27 अगस्त को आपका फॉर्म आएगा। जैसा कि ssc gd SSC ने नवंबर 2023 में एक कैलेंडर जारी किया था, उसमें ही बताया था कि 27 अगस्त को आपका जो फॉर्म है वो आएगा और 27 सितंबर तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो दोस्तों आपका दिसंबर और जनवरी में, यानी कि दिसंबर 2024 और जनवरी 2025 के बीच आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिला है। एसएससी ने भी हाल ही में एक नोटिस जारी किया है, जब आप इनके वेबसाइट पर जाइएगा तो आपको ये साफ साफ नज़र आ जाएगा, ठीक है। इसमें थोड़ा थोड़ा सा चेंजेस किया है। Constable GD in CAF, NIA, SSF and rifleman GD in Assam examination 2025 को लेकर वो क्या किया है, वो बस चेंजेस आपका किया है एग्ज़ाम को लेकर। जो आपका एग्ज़ाम दिसंबर जनवरी में होना था वो एग्ज़ाम अब आपका जनवरी और फरवरी में होगा, ठीक है। तो जनवरी फरवरी में बस थोड़ा सा चेंजेस किया गया है मंथ को लेकर। पिछले बार जो आपका एग्जाम हुआ था आपका 10 जनवरी से शुरू हुआ था, तो इस बार भी आप मान सकते हैं कि आपका एग्जाम 10 जनवरी से ही शुरू होगा, ठीक है। तो 10 जनवरी से एग्जाम शुरू होगा, तो आप लोग के पास एक पर्याप्त समय है। लेकिन जो आपका फॉर्म वगैरह है वो आपका सेम डेट में भराएगा, यानी कि 27 अगस्त से ही बनाना शुरू होगा और क्लोजिंग डेट आपका 27 सितंबर तक होगा, ठीक है। तो फॉर्म में आप लोग को कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। तो आप लोग के पास आज से 7 महीने आप लोग के पास बचता है और 7 महीने में ssc gd का जो नौकरी है वो आपको आसानी से लिया जा सकता है, ठीक है। ssc gd का नौकरी आसानी से लिया जा सकता है, जीडी का ही नहीं, कोई भी नौकरी अगर आप 7 महीने जी जान लगाकर पढ़ लेते हैं तो ये जो नौकरी आपको लिया जा सकता है। आप अगर बिहार से हैं, उत्तर प्रदेश से हैं, जहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा ज़्यादा जाता है, वहाँ भी आपको आपका ये जो जॉब है आप आसानी से ले सकते हैं। तो आपके पास पर्याप्त समय है। जिन लोगों को लगता है कि हाँ इस बार अब मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, वो लोग आगे की रणनीति, आगे की एग्ज़ाम की रणनीति को फॉलो करें और ssc gd 2025 में सफलता हासिल करें, ठीक है। तो ईश्वर से कामना है कि जो भी चीज़ें होंगी उसको आपको कबूल करना है और आगे की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप, आप लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।